दोस्तों, दूसरे विश्व युद्ध से पहले North Korea Or South Korea दोनों एक ही देश हुआ करते थे, लेकिन अगर आज के वक्त में देखा जाए तो दोनों देशों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। एक जगह इतनी गरीबी है कि रात को सैटेलाइट इमेजेस में North Korea बिल्कुल अंधेरे में नजर आता है, तो वहीं south korea में आपको हर जगह लाइट्स मिलती हैं। लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं है, यहाँ रहने वाले लोगों के बीच भी बहुत सा फर्क है। और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि North Korea Or South Korea में लोग कैसे रहते हैं, तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक हमारे साथ। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। North korea की अगर बात की जाए तो वहाँ पर बहुत ही कम लोग ऐसे हैं जिनके पास एक पासपोर्ट है और सरकार इस बात का खास ख्याल रखती है कि वहाँ रहने वाले लोग देश छोड़ कर ना जा पाएं। सिर्फ ओलंपिक्स या फिर किसी खास कारण से ही वहाँ के लोग देश छोड़कर बाहर जा सकते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, North korea में रहने वाले लोगों को अगर एक शहर से दूसरे शहर भी जाना हो तो उसके लिए उन्हें स्पेशल परमिट्स की जरूरत पड़ती है। North korea में अभी सिर्फ एक ही एयरपोर्ट है जहां पर सिर्फ एयर चाइना और North korea की सरकारी एयरलाइंस की फ्लाइट चलती हैं। साथ ही North korea में हर साल सिर्फ 6000 टूरिस्ट आते हैं, जिस वजह से एयरपोर्ट ज़्यादातर खाली रहता है। वहीं दूसरी ओर south korea को देखा जाए तो वहाँ के लोगों को देश के बाहर और देश भर में घूमने की पूरी आज़ादी है और उन्हें ज़्यादातर स्पेशल परमिशंस की ज़रूरत नहीं पड़ती। सिर्फ इतना ही नहीं, south korea का पासपोर्ट दुनिया का तीसरा सबसे स्ट्रॉन्ग पासपोर्ट माना जाता है, जिस वजह से south korea के सिटीजन्स को 170 देशों में वीज़ा फ्री एंट्री या फिर वीज़ा ऑन अराइवल की सुविधा मिलती है। इसके अलावा हर साल south korea में 5 करोड़ से ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं और उनकी राजधानी seoul का इंटरनेशनल एयरपोर्ट दुनिया के सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट्स में से एक है। सिर्फ इतना ही नहीं, इस एयरपोर्ट को 2015 से अब तक लगातार हर साल दुनिया के बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड मिलता आया है। अगर दोनों देशों की करेंसी की बात की जाए तो दोनों देशों की करेंसी को वॉन ही कहते हैं। जहां North korea के एक वॉन की वैल्यू एक दशमलव एक एक डॉलर्स या एक यूरो के बराबर है, वहीं south korea की करेंसी से काफी वीक है। एक साउथ korean वॉन की वैल्यू शून्य दशमलव आठ शून्य डॉलर्स या फिर ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव यूरो है। जहां North korea में पाँच, दस, पचास, सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार और पाँच हज़ार वॉन की करेंसी नोट्स आपको मिल जाएंगे। वहीं south korea में आपको हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार और पचास हज़ार के करेंसी नोट्स देखने को मिलते हैं। लेकिन south korea के लोग North korea के मुकाबले ज़्यादा बीते हैं और एक बेटर लाइफ जीते हैं। एक मज़ेदार बात यह है कि North korea का पूरा नाम Democratic People's Republic of Korea है, यानी कि वो एक डेमोक्रेसी है, जबकि south korea में पहले डिक्टेटरशिप हुआ करती थी और बाद में उन्होंने डेमोक्रेसी को अपनाया। जहां south korea की डेमोक्रेसी पूरी तरह फेयर है, वहीं North korea का इलेक्शन प्रोसेस थोड़ा टेढ़ा है। यहाँ पर अगर आपको kim jong un की पार्टी को वोट देना है तो वोटिंग प्रोसेस सिंपल है। आप एक बॉक्स में जाएंगे जहां आपका कोई वोट नहीं देख पाएगा, लेकिन अगर आप किसी दूसरी पार्टी को वोट देना चाहते हैं तो आपको ओपनली वोट देना होगा और जिस बॉक्स में आपका बैलेट पेपर रखा जाएगा वो भी बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होगा, ताकि देखा जा सके कि किसने अपोजिट पार्टी को वोट दिया है। वहाँ kim jong un का डर इतना ज़्यादा है कि जो पार्टीज उनके विरोध में खड़ी होती हैं वो भी खुद को वोट नहीं करती।
जिस वजह से पिछले अड़तालीस सालों से वर्कर्स पार्टी लगातार हर इलेक्शन हंड्रेड परसेंट वोट के साथ जीतती आई है। दोनों ही देशों में स्पोर्ट्स का कल्चर भी काफ़ी अच्छा है। north korea में फुटबॉल, वॉलीबॉल और बास्केटबॉल जैसे खेल काफ़ी पॉपुलर हैं। ओलंपिक्स में भी वो हर बार हिस्सा लेते हैं। north korea के पास टोटल चौवन मेडल्स हैं, जिनमें से सोलह गोल्ड हैं, जो उन्हें वेट लिफ्टिंग, जिम्नास्टिक्स और जूडो जैसे खेलों में मिले हैं। वहीं दूसरी ओर south korea में ताइक्वांडो और बेसबॉल काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। इसके अलावा उनकी ओलंपिक परफॉर्मेंस भी काफ़ी सही रही है। south korea के पास टोटल दो सौ सतासी मेडल्स हैं, जिनमें से एक सौ इक्कीस गोल्ड मेडल्स हैं। अगर north korea में एजुकेशन की बात की जाए तो वहाँ सोलह साल तक के बच्चों के लिए पढ़ाई मैंडेटरी है, लेकिन वहाँ के स्कूल सिलेबस में ज़्यादातर किम फैमिली की मानता के किस्से पढ़ाए जाते हैं और स्कूल खत्म होने के तुरंत बाद उन बच्चों को अगले दस साल तक मिलिट्री में अपनी सर्विस देनी पड़ती है। सिर्फ इतना ही नहीं, north korea के रूल्स के हिसाब से वहाँ पर हर क्लासरूम में kim jong un के दादा किम इल सुंग और पिता किम जोंग इल की तस्वीर होना मैंडेटरी है। वहीं south korea के एजुकेशन सिस्टम north korea के मुकाबले काफ़ी फ्री है, लेकिन वहाँ पर कंपटीशन भी काफ़ी ज़्यादा है, जिस वजह से अच्छे मार्क्स लाने के लिए बच्चों को वहाँ दिन में कभी कभी सोलह सोलह घंटों तक भी पढ़ना पड़ता है। north korea की सभी ज़मीन सरकार की होती है, जिस वजह से वहाँ कौन सा परिवार कहाँ रहेगा इसका फैसला सरकार करती है और सरकार ही उन्हें घर अलॉट करती है। यही वजह है कि जो लोग सरकार के करीब है उन्हें north korea की कैपिटल प्योंगयांग में महंगे अपार्टमेंट्स दिए जाते हैं, जबकि बाकी सारी पॉपुलेशन बहुत ही छोटे और जर्जर मकानों में रहती है। north korea में दिखावे के लिए फ्रीडम ऑफ स्पीच भी है, लेकिन अगर कभी आपने वहाँ की सरकार के खिलाफ कुछ बोला तो आपको जेल भी हो सकती है। यही वजह है कि वहाँ की मीडिया भी पूरी तरह से सरकार के कंट्रोल में और वो भी सारा दिन सिर्फ north korea के लीडर की भक्ति में मगन रहती है। north korea में एक भी प्राइवेट चैनल नहीं है और वहाँ पर म्यूजिक सुनना या फिर south korea में प्रोड्यूस हुआ कोई भी शो देखना इलीगल है। वहीं दूसरी ओर south korea में कोई भी आदमी कहीं भी रह सकता है, साथ ही वहाँ पर बोलने की भी पूरी आज़ादी है। south korea में न सिर्फ प्राइवेट टीवी चैनल्स हैं, पर south korea में प्रोड्यूस किए गए टीवी शोज और एनिमे सीरीज पूरी दुनिया में पॉपुलर हैं। इसके अलावा south korea का के पॉप म्यूजिक भी धीरे धीरे दुनिया भर में फैल रहा है और मशहूर के पॉप बैंड बीटीएस इसका काफी बड़ा एग्जाम्पल है। north korea के सिनेमा को भी दुनिया की बेहतरीन सिनेमा इंडस्ट्रीज में से एक माना जाता है और 2020 में south korea की पैरासाइट मूवी ने ऑस्कर जीत कर एक नया इतिहास भी रच दिया था। north korea में एवरेज ली जाए तो हजार लोगों में से सिर्फ ग्यारह के पास ही कार्स हैं और ये कार ओनर भी वो लोग हैं जो हाई रैंकिंग गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, क्योंकि बाकी लोग तो कार्स अफोर्ड ही नहीं कर सकते। इसी वजह से north korea की सड़कें आपको ज़्यादातर खाली नजर आती हैं। north korea में सिर्फ एक कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जिसे सरकार कंट्रोल करती है। वहीं दूसरी अगर हम south korea के एवरेज देखें तो वहाँ हर हजार में से चार सौ पचहत्तर लोगों के पास कार है और साथ ही वहाँ की किया और हुंडई जैसी कार कंपनीज दुनिया भर में पॉपुलर हैं। जहाँ north korea में कोई भी प्राइवेट कंपनी नहीं है, वहीं south korea से निकली सैमसंग जैसी कंपनीज आज दुनिया भर में एक डोमिनेटिंग फोर्स है और अपनी अलग ही पहचान बना चुकी है। north korea जिस चीज़ में आगे वो है वहाँ की छुट्टियाँ।
north korea में हर साल इकहत्तर पब्लिक हॉलीडेज होती हैं और लगभग सभी छुट्टियां वहाँ की रूलिंग पार्टी और किम फैमिली से रिलेटेड है। north korea की सबसे इंपॉर्टेंट छुट्टी kim jong un के दादा किम इल सुंग के जन्मदिन के दिन होती है। वहीं south korea में अपने पड़ोसी के मुकाबले लोगों को सिर्फ बारह पब्लिक हॉलीडेज ही मिलते हैं, जिनमें से सबसे ज़रूरी हॉलीडे ल्यूनर न्यू ईयर के वक्त होती है, जब तीन दिन तक लगातार सभी सरकारी ऑफिस बंद रहते हैं। इन दोनों देशों के बीच जो आखिरी मज़ेदार डिफरेंस है वो है फैशन और ब्यूटी को लेकर। north korea में सरकार के सख्त आदेश है कि लोग वेस्टर्न क्लोथ्स को ना पहने और बहुत समय तक वहाँ पर मेकअप जैसी चीज़ों पर भी बहुत लिमिटेड अमाउंट में इस्तेमाल की जाती थी, लेकिन पिछले कुछ समय में वहाँ पर थोड़ा बदलाव आया है। north korea के पास अब अपना एक कॉस्मेटिक ब्रांड भी है, जिसे kim jong un ने भी सपोर्ट किया है, ताकि लोग इलीगली south korea से कॉस्मेटिक्स ना स्मगल करें। north korea में सभी लोगों को एक स्पेसिफिक हेयर कट भी करवाना होता है और वहाँ चारों ओर एक फैशन पुलिस घूमती है। अगर आप कभी किसी भी तरह के रूल तोड़ते हुए दिखे तो आपको अरेस्ट भी किया जा सकता है। south korea इस मामले में बिल्कुल उल्टा है। वहाँ की ब्यूटी इंडस्ट्री काफी बड़ी है और कई बार वहाँ लड़कों को भी मेकअप करते हुए देखा गया है। south korea को दुनिया की प्लास्टिक सर्जरी कैपिटल भी कहा गया है और वहाँ पर हजार में से लगभग बीस लोग आपको ऐसे मिल ही जाते हैं जिन्होंने किसी न किसी तरह की प्लास्टिक सर्जरी करवाई हुई है। north korea लेकिन एक बात में बाजी मार जाता है और वो है बियर बनाने में। north korea की बियर south korea की बियर से ज़्यादा बेहतर है और एक बार तो जब एक साउथ korean आदमी ने ऐसा कह दिया था तो वहाँ काफ़ी कंट्रोवर्सी भी हो गई थी। खैर, इन बातों को यहीं छोड़ देते हैं। आपको क्या लगता है, अगर आपको मौका दिया जाए तो आप इन दोनों देशों में से कौन से देश में घूमना ज़्यादा पसंद करेंगे? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। उम्मीद है आपको आज की वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक।